रोहिट श्रिटी के स्टंट बेस्ट रियालिटी शो खत्रों के खिलाडी 11 में इस हफते विशाल आदित सिंग और निकी तंबोली बाहर हो गए हैं दोनों ही शो में सभी स्टंट दिलेरी के साथ कर रहे थे लेकिन फिर एक गलती ने दोनों का सारा गेम बिगार दिया और वो शो से बाहर हो गए दरसल खत्रों के खिलाडी 11 के 22 अगस के एपिसोड की शिरुवात में रोहिट शेटी ने पार्टनर्शिव वीक में सभी प्रतियोगियों का स्वागत किया इस दोरान होस ने सभी को याद दिलाया कि वरुण सूध और दिव्यंका त्रिपाठी इस हफते के एलिमेनेशन से सुरक्षित हैं और उन्हें कोई अन्ने स्टन्ट नहीं करना है जबकि आज के एपिसोड में डबल एलिमेनेशन होगा इसके बाद रोहिट शेटी ने पहले से बनी प्रतियोगियों की जोड़ी को एक और जटका दिया जिसके बाद आगे के स्टन्स के लिए जोड़िया बदल दी गई आगे का वीडियो देखने से पहले हमारा चैनल एनन बॉलिवूड अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही कर ले इसके साथ ही आपको यहां दिख रही घंटी भी बजानी है ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले अनुशका सेन और अरजन बिजलानी श्वेता तिवारी इस दौरान पहला स्टंट अंडर वाटर स्टंट था जहां एक पार्टनर को एक हैंगिंग कंटेनर में बंद कर दिया गया था जबकि दूसरे साथी के पास सारी चाबिया थी और उसे खोलने के लिए उसे कंटेनर क और तैरना था अरजन श्वेता स्टंट का प्रयास करते हैं और इसे सफलता पूर्वक पूरा करते हैं इसके बाद अभिनव राहुल की बारी आती है ये जोड़ी डूपते हुए बॉक्स चुनोती को पूरा करने में विफल रहती है क्योंकि राहुल कुछ समय बाद स्टं था दोनों भागीदारों को प्लेटफॉर्म पर आगे बढ़ना था और काली रस्टी की मदद से एक पुल बनाना था सना अनुष्का पहले जाकर ये स्टंट सफलता पूर्वक पूरा कर लेते हैं जबकि विशाल निकी स्टंट शुरू करते तो हैं लेकिन वक्त रहते जहां उनका मुकाबला अभिनवराहुल की जोडी से होता है एलमिनेशन स्टंट में जहां दोनों टीमों ने एक-एक सदस्य को तिल्चट्टे और मॉनिटर चिपकिलियों से भरे दो अलग-अलग बॉक्स में बंद कर दिया जाता है वहीं दूसरे पार्टनर को इस बॉक् जाल अदित्य सिंग और निकी तमबोली शो से बाहर हो जाते हैं आपको हमारे वीडियो कैसा लगा और आप कौन से टॉपिक पर वीडियो देखना चाते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले